एक लेडर है यह हमने बना दिया इसमें डाइग्राम में यह 10 मीटर लंबी एक लेडर है और यहां पर यहां पर यह बिंडो पर यह लैडर का टोप रखा हुआ है और बॉटम इसका ग्राउंड पर है यहां पर इस तरह से लैडर रखी हुई है Find the distance of the foot of the ladder from the base of the wall अब यह वाल जो है दीवार जो है वो वर्टिकल है और यहां पर यह लैडर का बॉटम है तो bottom, ladder के bottom से लेके और जो wall का जो base है वहाँ तक की distance हमें निकाल ली है यहीं हमें BC ज्याद करना है तो अब हम इसमें देखें तो हम इसमें, मैंने लिख भी दिया इसमें let AC is the ladder, AC एक ladder है and C is the foot of the ladder, C इसका ladder का foot है ठीक है, so A is the position of the window A इसकी window की position है and AB is the wall AB एक wall है, जो के 8 मीटर लंबी है यह इसमें question में हमें दिया हुआ है कि यह 8 मीटर लंबी wall है और यह ladder 10 मीटर है अब चलिए अब question स्टार्ट करते हैं तो इसको यह हमने पहले लिख लेंगे और उसके बाद में हम अब इसमें क्या करेंगे यहाँ पर यह 90 डिग्री बन रहा है क्योंकि यह विल्कुल vertical है यह ground ऐसे तो यह vertical है तो यहाँ पर क्या है पाईथावरस theorem लग जाएगी तो A, C, B जो triangle है वो right angle at B है ठीक है तो अब हम इसको लेखेंगे कि now now in right angled triangle right angled at B right angled at B तो B पर यह 90 डिग्री है ठीक है तो इसमें क्या होगा अगर हम इसमें पाईथावरस theorem यूज करेंगे तो क्या होगा hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square ठीक है तो इससे हम ground का यानि BC निकाल लेंगे तो हम क्या करेंगे इसमें लिख देते हैं AC square is equal to यह perpendicular कितना है इसका AB तो AB square और plus यह ground कितनी B से C तक है यहाँ पर ladder की foot से तो यहाँ पर यह हो जाएगा base यानि BC square अब हमें इसमें BC square निकालना है तो अगर हम BC square निकालना है तो हम क्या करेंगे BC square को इसी side में रखें और इसकी values रख लें पहले ठीक है तो AC की value कितनी है 10 का square और AB कितना है हमारा AB है 8 तो यहाँ पर आजाएगा 8 का square और plus में हमारा यहाँ पर आजाएगा BC square ठीक है यहाँ तो अब हम BC square को इसी side में अगर रखें तो यह क्या हो जाएगा यहाँ पर transpose कर देंगे 8 square को तो यह हो जाएगा 10 का square हो गया 100 10 का square कितना हो गया 100 और 8 का square हो गया 64 तो यह इधर plus में है तो इधर आके माइनस में हो जाएगा ठीक है friends तो यह 100 में से यह हम 64 को माइनस करेंगे तो कितना बचाएगा 36 ठीक है तो 36 बचा तो 36 is equal to BC square यानि BC is equal to क्या होगा तो by taking square root on both the sides BC is equal to हो जाएगा root of 36 और root of 36 friends आपको पता ही है तो root of 36 कितना होगा 6 होगा तो इसका answer 6 आजाएगा तो यहाँ पर लिख देंगे hence the distance the distance अब जो इसमाँ पूचा था the distance of the foot of the foot the distance of the foot of the ladder of the ladder from base of the wall base of the wall is equal to कितना आ गया हमारा 6 और इसकी unit क्या थी friends meter तो 6 meter आ गया यह answer आ गया नाइन्थ question में हमने यहाँ पर यहाँ पर भी हमें लिखना है यहाँ पर रैकेट में लिख देते हैं using Pythagoras theorem तो यहाँ पर भी लिख देते हैं using Pythagoras theorem ठेक है friends तो मुझे आसा ही नहीं बलके पूरा विश्वास है कि यह वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी इसको लाइक करें सब्सक्राइब करें और जादा से जादा लोगों के साथ शेर करें ताकि वो लोग भी इसका पूरा पूरा लाब ले सकें Thank you Thank you very much